राम राम Coders, मुझे उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे होंगे। अगर आपको आपके DSA से रिलेटेड placement और इंटर्नशिप प्रिपरेशन में दिक्कत आ रही है then you can check out our complete placement and internship preparation course. Link for it is in the description box. ठीक है, आज का पहला क्वेश्चन, तो इसमें आपको फाइंड करना है कि कितने Arithmetic Triplets हैं। ठीक है, Arithmetic Triplets क्या है एक बार उसके बारे में बात कर लेते हैं। ठीक है, तो अ ट्रिपलेट आई जे के, ठीक है, आई जे के क्या है, इंडेक्स है, को हम Arithmetic Triplet बोलेंगे if nums of j minus nums of i is equal to difference. ठीक है, और ये डिफरेंस आपको क्वेश्चन में दिया हुआ होगा। और again nums of k minus nums of j, ठीक है, तो दिस माइनस दिस, ठीक है, should be equal to difference and this minus this should also be equal to difference. ठीक है, जो भी आपको दिया हुआ वैल्यू। अगर ऐसा कोई ट्रिपलेट है तो इट इज Arithmetic Triplet, और आपको बताना है कि उस एरे में कितने यूनिक Arithmetic Triplet हैं। और यहाँ पर एक चीज और बहुत अच्छा से दिया हुआ है कि जो एरे आपका वो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग एरे है। ठीक है, तो सब काम ही आपका सॉर्ट करके दे दिया है इन्होंने। तो बस करना क्या है, जैसे कि अगर मान लो मैं जीरो पे गया, ठीक है, तो मुझे Arithmetic Triplet खोजना है, तो मैं क्या खोजूंगा जीरो पे आने के बाद, मैं सर्च करूंगा कि ऐसा नंबर जिसका डिफरेंस जीरो से थ्री होना चाहिए, तो मतलब जीरो प्लस थ्री, तो सर्च करूंगा क्या इस एरे में थ्री है क्या, ठीक है, नहीं है, तो जीरो के कॉरस्पॉन्डिंग Arithmetic Triplet नहीं मिल सकता। वन पे आया अपन, ठीक है, वन पे आने के बाद हम लोग खोजेंगे कि क्या फोर है क्या, ठीक है, फोर है। फोर के बाद हम क्या सर्च करेंगे, फोर प्लस थ्री, ठीक है, सेवन, सेवन माइनस फोर ही डिफरेंस थ्री देगा, तो हम लोग सर्च करेंगे सेवन है क्या, ठीक है, सेवन भी है, तो हमको एक Arithmetic Triplet मिल गया। इसी तरीके से हम आगे बढ़ेंगे, फोर पे गए, फोर पे जाने के बाद हम सर्च करेंगे कि अगेन फोर प्लस थ्री सेवन है क्या, ठीक है, सेवन मिल गया। अब सेवन पे जाने के बाद हम क्या सर्च करेंगे, सेवन प्लस थ्री टेन है क्या, अगेन टेन भी मिल गया। तो या we again got a unique Arithmetic Triplet. तो इसी तरीके से काम करना है, बहुत टफ क्वेश्चन है नहीं, बस आपको ये सर्चिंग करना है। अगर आप ब्रूट फोर्स भी लिख देते तो कॉन्स्ट्रेंट्स ऐसा है कि एक्सेप्ट हो ही जाता। अब इसको मैंने क्योंकि सर्चिंग है और अगेन आपको ये सॉर्टेड एरे दिया हुआ है, तो इसका मतलब क्या हो गया कि अपन यहाँ पर बाइनरी सर्च लगा सकते हैं। मैंने वैसे ही बाइनरी सर्च लगा के आंसर निकाला है। इस एग्जाम्पल के साथ मैं आपको कोड ड्राई रन करवा देता हूँ। इस तरीके से कोड होगा, और अगर आपको पहले से अपर बाउंड लोअर बाउंड पता है तो अच्छा, अच्छी बात है, और अगर नहीं पता है, ठीक है, तो मैं इस वीडियो में आपको थोड़ा सा हिंट दे दूंगा, उसके बाद आप खुद से एक दो बार सर्च करेंगे तो हो जाएगा। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आ गया। इस क्वेश्चन में क्या हो गया कि सबसे पहले मैंने एरे पे इटरेट करना चालू किया, और एक ये चीज मैंने ये क्यों लिखा है आपको बता देता हूँ कि, कि आपको हमेशा यूनिक पूछा है। ठीक है, तो अगर ऐसा है one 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 and then four seven, ठीक है, और आपका डिफरेंस मान लेते हैं थ्री का दिया हुआ है, तो यहाँ पर आप आए, सर्च किया क्या फोर है, फोर है, ठीक है। अगेन आपने सर्च किया क्या सेवन है, बिल्कुल सेवन है, तो आपने काउंट इंक्रीज कर दिया कि आपको एक Arithmetic Triplet मिल गया, ठीक है। और अगेन आप थोड़ा सा आगे बढ़े, वन पे गए, तो वन के कॉरस्पॉन्डिंग अगेन आप क्या सर्च करोगे, फोर, फोर भी है, सेवन भी है, अगेन आपका Arithmetic Triplet आपको मिल गया। अगेन आप आगे बढ़ोगे, वन मिला, वन के कॉरस्पॉन्डिंग अगेन फोर है, सेवन है, तो फिर से आपको एक यूनिक ट्रिपलेट, फिर से आपको एक Arithmetic Triplet मिला। पर यहाँ पर आपको क्वेश्चन में साफ साफ लिखा हुआ है कि जो भी आप Arithmetic Triplet खोजोगे ना, उसका जो आ, वो जो होना चाहिए वो यूनिक होना चाहिए, ठीक है, number of unique arithmetic triplet. तो इसके लिए मैं क्या कर दूंगा कि जब तक मुझे वो सेम मिल रहा है, ठीक है, one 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 four seven, ठीक है, तो एक बार इसके कॉरस्पॉन्डिंग मैंने वन फोर सेवन स्टोर कर लिया। फिर मैं इस वन पे आया तो देखूंगा कि जब तक मेरा प्रीवियस वाले से सेम मिलता जुलता है ना, जैसे कि प्रीवियस वाले से सेम मिलता जुलता है वन, ठीक है, तो इसको आई को आगे बढ़ा दूंगा। फिर अगेन यहाँ पर आए तो इसका प्रीवियस से मिलता जुलता है वन ही है, ठीक है, तो फिर अगेन मैं इटरेटर को आगे बढ़ा दूंगा। फिर यहाँ पर मैं आया फोर, ठीक है, अब ये पिछले वाले से मिलता जुलता नहीं है, तो अब इसके कॉरस्पॉन्डिंग हम लोग सेवन और टेन खोजने का कोशिश करेंगे, ठीक है। बस ये एक छोटा सा चीज हैंडल करने के लिए मैंने ये वाइल लूप लिखा है। अब ये लोअर बाउंड क्या होता है, ये अपर बाउंड क्या होता है? वेल, लोअर बाउंड जो है वो रिटर्न करता है एक पर्टिकुलर रेंज जो कि आप प्रोवाइड करेंगे, उसमें अगेन एक एलिमेंट रहेगा ई मान लेते हैं, और ये रेंज मान लेते हैं एल से आर। इस रेंज एल से आर के बीच में ये एलिमेंट ई से कौन सा ऐसा एलिमेंट है जो कि छोटा नहीं है, ठीक है। तो आ, क्या हो सकता है, जैसे कि एक एग्जांपल के साथ बात करते हैं, one two three four five, इसमें आपने लोअर बाउंड लगाया, लोअर बाउंड आपने लगाया थ्री पे, तो इस एरे में कौन सा एलिमेंट है जो कि थ्री से छोटा नहीं है, तो थ्री खुद है। अगर आपने लोअर बाउंड लगाया सिक्स पे, ठीक है, तो ऐसा कौन सा पहला एलिमेंट है जो कि सिक्स से छोटा नहीं है, वो है एट, ठीक है। तो ये उसका इटरेटर रिटर्न करेगा। उसके बाद फिर आप उसमें नम्स डॉट बिगिन माइनस कर देंगे, then you will get the index, ठीक है। तो फिर हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले लोअर बाउंड सर्च करेंगे nums of I plus difference, जैसे कि हमने बात किया था कि दोनों का डिफरेंस डिफ के इक्वल होना चाहिए, तो nums of I plus diff हम सर्च करेंगे एरे में, और उसके बाद ये इटरेटर सब्ट्रैक्ट कर देंगे। और अगर वो आउट ऑफ बाउंड चला गया, जैसे कि अगर मैं lower bound of kind of ten खोजता, ठीक है, तो ये तो इधर नम्स डॉट एंड पे चला जाता, ठीक है। इसका मतलब क्या हो गया कि वो मेरे एरे में है ही नहीं, ठीक है। और अगर मेरे एरे में नहीं है तो फिर मैं आगे कुछ ऑपरेशन नहीं करने वाला। जैसे कि अगर इसी में मैं सर्च करूं सेवन के कॉरस्पॉन्डिंग अगर डिफरेंस टेन है तो मैं टेन पे अगर लोअर बाउंड लगाऊँगा तो ये इधर एन इंडेक्स रिटर्न करेगा, पर एरे में तो एन माइनस वन तक ही इंडेक्सिंग रहती है। तो अगर मेरा इंडेक्सिंग एन तक पहुँच गया है, ठीक है, तो मैं स्किप कर जाऊँगा। अगर नहीं पहुँचा है और nums of lower bound minus nums of I is equal to diff, ठीक है। अब जैसे कि यहाँ पर मैं कह सकता हूँ कि मैंने सर्च किया काइंड ऑफ सेवन के लिए, ठीक है, सिक्स के लिए कहते हैं, तो सिक्स के लिए मैंने सर्च किया तो मुझे एट वाला इंडेक्स रिटर्न किया। तो मुझे ये भी तो चेक करना पड़ेगा कि अभी जो मुझे इसने इंडेक्स रिटर्न किया है, ठीक है, जो भी इंडेक्स रिटर्न किया है उसकी वैल्यू, उसकी वैल्यू सिक्स है क्या? अगर सिक्स है तो सही है, और अगर सिक्स नहीं है तो प्रॉब्लम है, ठीक है। तो मैं क्या कर लूँगा उसके लिए चेक करने के लिए ये कर लूँगा कि नम्स ऑफ लोअर बाउंड जो इंडेक्स रिटर्न किया है उसमें से अगर नम्स ऑफ आई मैं सब्ट्रैक्ट कर रहा हूँ तो डिफरेंस के इक्वल आ रहा है क्या, ठीक है। अगर डिफरेंस के इक्वल आ रहा है देन वेल एंड गुड, आगे हम सेकंड एलिमेंट तो मिल चुका, थर्ड एलिमेंट सेकंड एलिमेंट के कॉरस्पॉन्डिंग खोजने का कोशिश करेंगे जो सेकंड एलिमेंट से डिफ अमाउंट बड़ा रहेगा, ठीक है। और अगर कोई भी इन दोनों में से कंडीशन फॉल्स हो जाता है तो इसका मतलब कि आपको सेकंड एलिमेंट ही नहीं मिल पा रहा है तो थर्ड एलिमेंट खोजने का कोई जरूरत नहीं। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, सेकंड लोअर बाउंड लगाएँगे। इसमें अगेन हम नम्स ऑफ सेकंड एलिमेंट से बढ़ा के डिफ खोजने की कोशिश करेंगे, अगर वो मिल गया, ठीक है, तो वेल एंड गुड। और अगर ये आउट ऑफ बाउंड चला गया या फिर उन दोनों का डिफरेंस डिफ के इक्वल नहीं आया तो यहाँ पर सॉरी अगर वो आउट ऑफ बाउंड नहीं गया और उन दोनों का डिफरेंस सेकंड और थर्ड एलिमेंट का डिफरेंस डिफ के इक्वल हो गया तो आपको एक यूनिक Arithmetic Triplet मिल चुका है, काउंट को बढ़ा लेना है। और अगर नहीं मिला तो कोई दिक्कत का बात नहीं, काउंट नहीं बढ़ेगा। और ये जो रेंज है, यहाँ पर रेंज आपको प्रोवाइड करना रहता है कि आपका जो सर्चिंग स्पेस है सॉर्टेड एरे में वो कहाँ से कहाँ तक होगा। तो आई इंडेक्स पे अभी मैं हूँ, तो जो सेकंड एलिमेंट के लिए सर्च करूँगा वो आई प्लस वन से लेके एन तक सर्च करूँगा, ठीक है। ये यहाँ से इंक्लूसिव रहता है और यहाँ से एक्सक्लूसिव रहता है, तो आप जो भी लास्ट एलिमेंट है उससे एक बढ़ा के पास करते हैं। यहाँ पर आपको क्या करना होगा, वहाँ पर रेंज आप बताइए, क्योंकि सेकंड एलिमेंट आपको एल बी पे मिला है तो यहाँ पर आपको एल बी प्लस वन से लेके एन तक में खोजना है, ठीक है। तो ये हो गया। और इसको आप ब्रूट फोर्स से भी कर सकते हैं, अगर किसी ने उस तरीके से किया है तो आप कमेंट सेक्शन पे जरूर बता सकते हैं। अगर इसके बाद भी कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में आ सकते हैं, या फिर आप जुड़ सकते हैं हमारे सोशल मीडिया पेजेस के हैंडल से, जिनके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं, और आप सभी डाउट हमसे पूछ सकते हैं। That's it for now, thank you.